दोस्तो इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कि स्मॉल केप कमपणी के बारे में जिसकी शेर प्राइस की बात करी जाये तो मातर एक रुपे का ये शेर आपको देखने को मलता है लेकिन पिछले 5 दिन में ये कमपणी लगबग 13 प्रतीशत से भी जादा के रिटन्स अपने इन्वेस्टर्स को बना कर दे चुकी है आज की दिन हमें इस शेर के अंदर प्राफिट बुकिंग देखने को मिली है 45,00,00,000 ओपन मार्केट में इस कमपणी के आज की दिन खरीदे गए है इसके चलते इस कमपणी की शेर प्राइस में और भी ज़्यादा तेजी हमें देखने को मिल सकती है सबसे मिले बात कर लेटे हैं कमपणी के मार्केट केपिटलाइजेशन की कमपनी का market capitalization around 108 करोड रुपिस का है याने की 108 करोड रुपे के market cap वाली ये कमपनी हमें देखने को मिलती है अगरी important price release की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 10 अगस 2023 से आज ही की दिन ये price release निकल कर आई है कमपनी का नाम भी आप देख सकते हैं GG Engineering Limited की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ जहाँ पर कमपनी को एक और बड़ा order यहाँ पर हाथ लग चुका है GG Engineering Limited बेगड fresh order for infrastructural steel valued at about 320 million याने की around 32 करोड रुपे का project यहाँ पर कमपनी को हाथ लग चुका है recently last week में कमपनी को 21 करोड रुपे का order हाथ लगा था और अब कमपनी को 32 करोड रुपे का याने की 320 million रुपे का यहाँ पर order हाथ लग चुका है तो continuously कमपनी को काफी बड़े order हाथ लग रहे हैं इसी का असर कमपनी के financial numbers पर भी हमें देखने को मिल रहा है GG Engineering is targeting 20% plus growth in revenue from the infrastructure steel business during the current financial year तो अगर यहाँ पर जिस प्रकार के order कमपनी को मिल रहे हैं तो कमपनी का जो target है 20% की growth का इनके steel business के अंदर तो वो definitely देखने को मिल सकता है बात करें कि यहाँ पर bulk deal से related क्या important report यहाँ पर निकल कर आ रही है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ठीक 3 घंटे पिले यह news निकल कर आई है जिसमें विकासा Global Fund PCC, Ubilia, Capital Partners Fund, PIX 45 lectures of GG Engineering मैं आपको इसकी date भी confirm करवा देता हूँ आपर आप date भी confirm कर सकते हैं 10 अगस 2023 आजी के दिन यह news निकल कर आई है जिसमें आप देख पाएंगे GG Engineering has announced that विकासा Global Fund PCC, Ubilia Capital Partners Fund has bought 45 lectures of the company तो यहाँ पर यह जो 45 लाग shares खरीदे गए हैं या BAC के official website पर जाकर जो bulk deals का option आता है उसमें GG Engineering Limited का नाम डाल कर भी चेक कर सकते हैं अब बात करी के bulk deal क्यों यहाँ पर देखने को मिल रही है तो recently company को जो 21 करोड रुपे का order हाथ लगा था उसके बाद में हमें shares के अंदर इतनी शांदर buying आते वे देखने को मिल रही है आप सभी के लिए मैं यहाँ पर BAC के official website को open भी कर देता हूँ जहाँ पर आप देख सकते हैं Vicasa Global Fund जो की PCC Ubelia Capital Partners Fund है उन्होंने यहाँ पर 45 लाग shares करीदे हैं ज़िए आप इस small cap company के अंदर investment करना चाते हैं वही कमपनी के financial result की बात करें तो recently company ने अपने financial result को declare करा है quarter one के result निकल कर आ चुके हैं जहाँ पर company ने जून quarter में 18 करोड 45 लाग रुपे का revenue declare किया है जो कि अगर आप देखेंगे तो लगबग 56% की jump है में year on year basis पर देखने को मिल रही है और साथ ही साथ net profit की बात करें तो 51 लाग रुपे का net profit company ने डिकलेर किया है जो कि year on year basis पर 38 प्रतीशत से बढ़ चुका है वही अगर चीजी engineering limited की बात करें तो company को recently 21 करोड रुपे का एक order और आज के दिन 32 करोड रुपे का एक और order मिल चुका है याने कि अगर आप दिखेंगे तो 53, 53 करोड रुपे के order company को यहाँ पर हाथ लग चुके हैं तो यह quarter company के लिए बहुत अच्छा यहाँ पर दिखने को मिल रहा है जिसके चलते ही इसकी share price में भी काफी अच्छी तेसी दिखने को मिल सकती है तो यदि आप GG Engineering Limited के अंदर निवेश करना चाते हैं तो यहाँ पर आप खरिदारी करने का मन बना सकते हैं